तो हमने कैलकुलेशन के दौरान देखा फ्रेंड कि जो 32 मिलीमीटर की diameter है जिसको हमने कन्वर्ट किया 25 मिलीमीटर में, तो यहाँ पे 32 मिलीमीटर diameter ड्राइंग में कितना दिया होता, सेवन प्लस सेवन। यदि मैं टेंशन जोन की बात करूँ तो, तो यहाँ पे कितनी स्टील हमने चेंज करने के बाद आया था फ्रेंड, 12 प्लस 12 में कन्वर्जन कर रहे हैं उसको टेक्निकली किस तरह से IS code के साथ वैलिडेट करना होता है। साथ ही साथ lastly what are site decisions need to take while taking such conversion. Valuable technical contents. Civil engineers video को पूरा देखिए। वीडियो पसंद आए फ्रेंड्स तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Let's start the discussion. Friends, आपके सामने जो कैलकुलेशन शीट है इसको बहुत ही ध्यान से समझिएगा friend, very technical, very interesting and very knowledgeable. यहाँ पे देखिए आपको एक कंपैरेटिव एनालिसिस भी देखने को मिलेगा। पहली जो कॉलम है उसमें क्या लिखा हुआ है, एज पर ड्राइंग, जो हमारी बीम की डिटेल्स में जो मार्क की हुई थी। सेकंड, जो साइड पे हम प्रोविजन कर रहे हैं, मीन्स हायर डाया को हम लोअर डाया में कन्वर्ट कर रहे हैं। और तीसरा क्या है, जो गाइडलाइन दी गई है आपको इंडियन स्टैंडर्ड कोड में, इसको भी अपन को फॉलो करना है कि जो हम चेंजेस कर रहे हैं क्या वो टेक्निकली सही है या नहीं। तो उसको किससे वैलिडेट करेंगे फ्रेंड, IS code से। तो सबसे पहले वाले कॉलम में आइए फ्रेंड, यहाँ पे क्या लिखा मैंने, इन टेंशन जोन। तो टेंशन जोन में हमने क्या देखा था, आप देखेंगे कि जो बॉटम टेंशन जोन है बीम का, वहाँ पे 7 सरिया मेन बार है और 7 सरिया जो क्या है एक्स्ट्रा है, और सारे के सारे कितना है, 32 diameter की स्टील है। तो फ्रेंड आप जानते हैं कि इस तरह से जो क्रॉस सेक्शन है वो सरिया का क्या है, सर्कुलर है। और इसकी एरिया की बात करें तो क्या हो जाएगा, pi D square by 4 multiplied by N, means number of steel. तो क्या करना है, सिंपली पाई इंटू डी की बात करें फ्रेंड तो ये कितना लेना अपने को, 32 का square divided by 4 multiplied by कितनी हो जाएगी, 14। जब आप ये कैलकुलेशन करेंगे फ्रेंड तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, 11259.47 मिलीमीटर स्क्वायर। मतलब ड्राइंग कहता है कि इतनी सरिये की स्टील, एरिया ऑफ स्टील आपको प्रोवाइड करनी है एज पर ड्राइंग। तो जो हमने तीन कंडीशंस को डिस्कस किया फ्रेंड, उसके हिसाब से हम क्या कर रहे हैं, 32 मिलीमीटर की diameter को हम चेंज कर रहे हैं किसमें, 25 मिलीमीटर की diameter में। तो फ्रेंड्स जो हम एरिया ऑफ स्टील कैलकुलेट कर रहे हैं, अल्टीमेटली हमें क्या देखना है कि जो 7 जो सरिया है 32 diameter की, उसकी जगह मुझे 25 मिलीमीटर की कितनी सरिया प्रोवाइड करनी है। इसके लिए एक छोटी सी कैलकुलेशन है फ्रेंड। फ्रेंड एक सरिया जो है 32 diameter, उसकी क्रॉस सेक्शनल एरिया कितनी है, pi D square by 4, उसको एन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। यहाँ एन हम बॉटम की मेन सरिया को ही पकड़ लेते हैं, 7 सरिया थी, तो इसको जब आप गुना करेंगे फ्रेंड तो ये वैल्यू आती है, मतलब इतना एरिया ऑफ स्टील प्रोवाइड की गई है मेन reinforcement ऑल थ्रू।
अब अपने को क्या करना है, 25 डाया में इसको कन्वर्ट करना है, राइट। ये 32 डाया को अपने को कन्वर्ट करना है किसमें, 25 diameter में। तो अपन क्या करेंगे, जो एरिया ऑफ स्टील को सेम रखेंगे और यहाँ पे फिर से सेम फॉर्मूला यूज करेंगे pi D square by four into N dash. तो यहाँ पे अपने को एन डैश की वैल्यू निकालनी है। कहने का मतलब जो 25 डाया की सरिया मैं यूज़ करूँगा तो उसकी संख्या कितनी होगी ये पता करना है। तो यहाँ पे जब इस इक्वेशन से एन डैश की वैल्यू निकालेंगे फ्रेंड, तो ये वैल्यू आती है 11.47। स्टील हायर साइड में प्रोवाइड करेंगे तो एन डैश की वैल्यू कितनी ले लेंगे, 12। इसका कहने का मतलब फ्रेंड, जो मैं 32 diameter की स्टील यूज़ कर रहा था तो मैं कितनी सरिया ले रहा था, 7। अब मुझे स्टील यूज़ करना है 25 मिलीमीटर की, तो मेरी कैलकुलेशन कहती है कि 7 की जगह 12 सरिये को यूज़ करेंगे 25 मिलीमीटर डाया की, राइट। और सेम कैलकुलेशन आपकी फॉलो होगी किसके लिए फ्रेंड, एक्स्ट्रा स्टील के लिए, राइट। तो एक्स्ट्रा स्टील की भी बात करें तो सेम 7 की जगह 12 सरिया यूज़ होगा। तो ये देखिए फ्रेंड, जो 7 सरिया प्रोवाइड किया गया था मेन बार, उसकी जगह अब कन्वर्ट हो गया, क्या हो जाएगा, 12 सरिया। जो एक्स्ट्रा में 7 सरिया थे उसकी जगह भी 12 सरिया। अब एरिया ऑफ स्टील की बात करें जो हमने कैलकुलेट किया था, जो ड्राइंग के हिसाब से इतनी थी। अब फ्रेंड यहाँ पे जब हम 12 सरिया मेन और 12 सरिया एक्स्ट्रा प्रोवाइड करेंगे तो जब एरिया ऑफ स्टील यहाँ कैलकुलेट कीजिएगा फ्रेंड, तो ये वैल्यू आती है ग्यारह हज़ार सात सौ अस्सी पॉइंट नाइन सेवन मिलीमीटर स्क्वायर। तो ये वैल्यू को आप देखिए और जो मैं टिक कर रहा हूँ जो एज पर ड्राइंग वाली को, तो ये देखिए जो हमने साइड पे प्रोवाइड कर रहे हैं वो क्या है, हायर साइड है। कहने का मतलब जो ड्राइंग में स्टील दी गई थी एरिया ऑफ स्टील, उससे हम कम सरिया प्रोवाइड नहीं कर रहे साइड पे, we are on the safer side. अब इसको एग्जामिन करेंगे किससे, IS code के प्रोविजन से। अब फ्रेंड्स जो हमने कैलकुलेशन किया उसको वैलिडेट करने के लिए अपने को रेफर करना है इंडियन स्टैंडर्ड्स 456 2000 को। अब इसमें भी आपको रेफर करना है क्लाउज नंबर 26.5 को। यहाँ पे देखिए जिसको मैं टिक कर रहा हूँ फ्रेंड, क्या लिखा हुआ है, मैक्सिमम reinforcement. किसकी बात कर रहे हैं, tension reinforcement means tension zone, मतलब बीम के जो बॉटम में, मतलब इस तरह से बीम की क्रॉस सेक्शन को आप देखिए तो बीम की जो बॉटम में reinforcement है जो कि ये टेंशन जोन है और ये कंप्रेशन जोन है, तो इस टेंशन जोन की reinforcement की बात कर रहा है। सो फ्रेंड्स बीम के टेंशन जोन में मैक्सिमम reinforcement कितनी हो सकती है, क्या लिखा है इन्होंने, maximum area of tension reinforcement shall not exceed 0.04 B D. Beam की क्रॉस सेक्शन को रेफर कीजिए फ्रेंड, जो मैं ड्रॉ कर रहा हूँ इस तरह से ये वाली जो वैल्यू है, this is your capital D and this is your small B. जो पोर्शन मैं हैच कर रहा हूँ प्लीज़ ऑब्जर्व कीजिए, इस वाले क्रॉस सेक्शन एरिया की बात कर रहे हैं। तो ये क्या कह रहा है कि इस क्रॉस सेक्शनल एरिया के 4% से ज़्यादा वैल्यू नहीं होना चाहिए टेंशन reinforcement का। तो यहाँ पे देखिए मैंने area of steel as per IS code provision के हिसाब से कैलकुलेट किया है, तो point zero four multiplied by यहाँ पे बीम की डायमेंशन कितनी थी फ्रेंड, 36 इंच बाय 18 इंच। इसको आप जब कन्वर्ट करेंगे एम एम में तो ये वाली वैल्यू आती है बी एंड डी की, तो ये वैल्यू कितनी आ रही है 16,836 स्क्वायर मिलीमीटर। तो इन दोनों वैल्यू की बात करें फ्रेंड, जो ड्राइंग के हिसाब से जो थी वैल्यू अपनी कितनी, ये वाली वैल्यू जिसको मैं टिक कर रहा हूँ, और जो कन्वर्ट करने के बाद वैल्यू है ये, ये दोनों के दोनों वैल्यू किससे कम है, जो IS code ने मैक्सिमम वैल्यू लिमिट की है। तो कहने का मतलब जो हमारा कैलकुलेशन है वो सेटिस्फैक्ट्री है, this is okay. So friends, जिस तरह से हमने यहाँ पे टेंशन जोन के लिए कैलकुलेशन किया, उसी तरह से आप कंप्रेशन जोन के लिए भी कैलकुलेट करेंगे, सेम मेथड को फॉलो करेंगे फ्रेंड। अगेन यहाँ पे IS code की प्रोविज़न को हमें देखना चाहिए। यहाँ पे फ्रेंड 26.5.12 को देखिए क्या है लिखा, कंप्रेशन reinforcement मीन्स बीम का जो टॉप वाला पोर्शन होगा this is a compression and bottom वाला टेंशन। तो कंप्रेशन के लिए इन्होंने क्या लिखा है, maximum area of compression reinforcement shall not exceed 0.04 B D. Again same चीज़, जो आपका क्रॉस सेक्शनल एरिया होगा बीम का, उससे 4% से ज़्यादा नहीं स्टील को प्रोवाइड कर सकते हैं आप कंप्रेशन जोन में। तो अगेन ये फ्रेंड आप देखिए, जो हमारी सात प्लस सात चौदह सरिया थी कितनी, 32 diameter की, राइट, उसको अपन ने कन्वर्ट कर दिया कितना में, बारह प्लस बारह, मतलब 24 सरिया हो गया मेरे 25 मिलीमीटर diameter की। इसमें जब अपन कन्वर्ट करेंगे तो दोनों शेप में हमने देखा कि tension as well as compression में reinforcement जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं चेंज करने के बाद वो क्या है, मैक्सिमम लिमिट से कम है। This is a safer side, right friends. Quickly हमें 26.3.2 को भी देखना चाहिए। क्या लिखते हैं ये, minimum distance between the individual bars. कहने का मतलब जो मैं स्केच ड्रॉ कर रहा हूँ फ्रेंड, प्लीज़ पे अटेंशन। इस तरह से जब आप सरिये को प्रोवाइड करेंगे तो दो सरिये के बीच की कम से कम कितनी दूरी होनी चाहिए, ज़्यादा तो होने का यहाँ पे पॉसिबिलिटी नहीं है, तो कम से कम कितनी दूरी होनी चाहिए। यहाँ पे ऑब्जर्व कीजिए, पॉइंट नंबर ए को क्या लिख रहा है, horizontal distance between two parallel bars shall not less than the greatest of the following, मतलब इससे कम नहीं होना चाहिए। इन तीनों वाली जो कंडीशन दी हुई है, इन तीनों में से जो मैक्सिमम वैल्यू होगी उससे कम डिस्टेंस नहीं होगी, जो यहाँ पे मैं स्मॉल डी से मार्क कर रहा हूँ, जो दो सरिये की सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस दिखाई है। अब इन तीनों में से मैक्सिमम वैल्यू को अपन निकालते हैं फ्रेंड, ये कैसे निकलेगा, पहली वाली कंडीशन को पढ़िए, the diameter of bar If diameters are equal, यहाँ पे हमारी सारी diameter of steel same है 25 मिलीमीटर, तो क्या कर रहे हैं, diameter of bar को लीजिए। दूसरा क्या कर रहा है, the diameter of larger bar if diameters are unequal, तो ये वाली कंडीशन अपने पे अप्लाई नहीं होगी क्योंकि सारी diameter सेम है। तीसरी क्या कंडीशन है, 5 millimetre more than the nominal maximum size of the coarse aggregate. तो जो कोर्स एग्रीगेट यूज हो रहा है कंक्रीट के लिए वो कितना है फ्रेंड, 20 मिलीमीटर, तो इसमें 5 मिलीमीटर और आप जोड़ दीजिए तो अगेन क्या हो गया फ्रेंड, 25 मिलीमीटर। तो ये 25 मिलीमीटर का गैप मेरे को दो सरिये के बीच में मिलना चाहिए। अब बीम की डायमेंशन की बात करें फ्रेंड, ये कितनी थी, 3 फुट की डिस्टेंस हो गई, 36 फुट इंच मतलब 3 फुट। तो आप स्टील को क्या है, लेयर्स में रख सकते हैं। फ्रेंड्स अब तक के डिस्कशन में जो भी सारी कैलकुलेशन को हमने अंडरस्टैंड किया वो इस पर्टिकुलर बीम का है जिसको मैं टिक कर रहा हूँ। तो हमने कैलकुलेशन के दौरान देखा फ्रेंड कि जो 32 मिलीमीटर की diameter है जिसको हमने कन्वर्ट किया 25 मिलीमीटर में, तो यहाँ पे 32 मिलीमीटर diameter ड्राइंग में कितना दिया होता, सेवन प्लस सेवन। यदि मैं टेंशन जोन की बात करूँ तो, तो यहाँ पे कितनी स्टील हमने चेंज करने के बाद आया था फ्रेंड, 12 प्लस 12 मीन्स कितना हो गया, 24 स्टील हो गया, राइट। साथ ही साथ यदि कंप्रेशन जोन की भी बात करें तो अगेन ये इस कन्वर्जन में 24 नंबर्स हो गए। तो आप फोटोग्राफ्स में भी देख सकते हैं फ्रेंड ये वाले पोर्शन में कि किस तरह से your beam is going to be very heavily reinforced, means कितने हो गए 48 नंबर ऑफ reinforcement जो कि 25 मिलीमीटर diameter की है। वीडियो के शुरुआत में आपके सामने एक और क्वेश्चन मैंने रखा था फ्रेंड कि जब इस तरह से कोई भी हम चेंजेस कर रहे हैं तो साइट पे हमें क्या डिसीजन लेने की ज़रूरत पड़ेगी। तो फ्रेंड्स इस बात को देखिए, जो पोर्शन मैं मार्क कर रहा हूँ इस तरह से जो बीम है इसमें कितनी स्टील हो गई है, 48 numbers, means this particular beam is heavily reinforced. तो ये हाई पॉसिबिलिटी है फ्रेंड कि जब आप कंक्रीटिंग करोगे तो यहाँ पे हनी कॉम की प्रॉब्लम हो सकती है, राइट। तो इस प्रॉब्लम को अवॉइड करने के लिए जब भी इस पर्टिकुलर पोर्शन जिसको मैं मार्क कर रहा हूँ स्लैब की इस पोर्शन को आप कास्ट करेंगे, एक Civil Engineer को ये डिसीजन लेना चाहिए कि यहाँ पे मुझे एस सी सी कंक्रीट को यूज़ करना चाहिए, सेल्फ कॉम्पैक्टिंग कंक्रीट। ऐसा क्यों कहा फ्रेंड, क्योंकि सेल्फ कॉम्पैक्टिंग कंक्रीट को आप जनरली देखेंगे कि वो क्या होता है, 10 मिलीमीटर एंड डाउन एग्रीगेट्स में डिज़ाइन की जाती है। तो it is a very good chances कि कंक्रीट के हर कॉर्नर पे, हर जगह पे concrete easily and perfectly fill होगी। जब आप नीडल वाइब्रेटर चलाएंगे तो there would not be any chances of honeycombing, इसको आप अवॉइड कर सकते हैं। तो this is a technical content जो एक Civil Engineer को समझ आनी चाहिए कि साइट पे क्या टेक्निकल डिसीजन आपको लेना है।
फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आती है फ्रेंड तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया फ्रेंड। जय हिंद।